हेलो, नमस्कार, किसान साथियो, मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं आपके लिए एक खेती से जुड़ी नई वीडियो लेकर आया हूँ इस वीडियो में आज मैं आपको बताता हूँ कि गवार की खेती किस तरिके से गरे जिससे में ज़्यादा से ज़्यादा इंकम प्राप्त हो गवार की खेती के लिए उप्यो कुछ में कौन सा है गवार की खेती के लिए फसल सकर पनाना क्यों जुरूरी है गुआर के खेत्ती के लिए कौन सा बीज़ का सुनाओ करें, कौन कौन सी इसकी उन्नत किसमे है, किस तरह में बीज़ का उप्सार करना है, और इसके लिए में बीज़ की मातरा की कितनी जूट पड़ेगी इसके खेति के लिए जल प्रबंदन का होना बहुत जूरूरी है są और इसमें किट प्रबंदन वा रोक प्रबंदन भी बहुत जूरूरी है इसके बाद हम इसके कटाई वा कटाई करते हैं अब हम बात करते हैं कि इसकी बजाए के समय कौन कौन से साथदा ने रखे जिसके की 20 काउं कौन सो पर 30 को जिससे कि हमें कम खर्चवा कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा वसल की पैदावार पराप्त हो जैसे कि में एक अच्छे इंकम परापत हो इस वीडियो को अंत तक जुरूर देखे ताकि आपको खिती से जुरूर जानकारी परापत हो अगर आप चैनल पर नए हो तो इस वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब जुरू करे ताकि इन्ने किसानों को जानकारी परापत हो अगर आप और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह गरम मोसम की फचल है जिसे बाज़रे के साथी लाख कर बोया जागता है इसे एरे सब्जी के रूम में भी इस्तेमाल किया जाता है कुछ जगों पर इसे एरे चारे के रूम में भी प्रियो करते है इसका अच्छा दाम भी मिलता है इससे किसान सलाना लाखोर उपए की कमाई कर सकती है इसकी खेती मुक्यतों पर राजस्तान, हरियाना, उत्तरपदेश, एंपिवा, महाराष्टर के कुछ इस्सों में की जाती है महाराष्टर में लगबग 9.1.6 में इसकी खेती की जा रही है कर्शी विवा के अधिकारियों ने बताया कि पस्वों को गवार खिलाने से उनमें ताकत आती है तो दारू पस्वों की दूद देने की समता में वर्द्य होती है गवार से गौंद का निर्मान भी किया जाता है गवार गम का प्योग अन्यक उत्पादों में होता है गवारपली से स्वादिष्ट सबजी बनाई जाती है इसका इस्तेमाल दालता सूप बनाने में भी क्या जाता है गरामिन चेतरों में यह एक काफी लोग फिडिया फसल है हेलो नमस्कार सभीकिसान भायों का मेरे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है आज मैं आपको 365 गवार की वरैटी के बारे में कुछ विशेशता हैं बताऊँगा गवार की 365 वरैटी की पैदाबार सबसे अच्छी होती है यह गवार बिलकुल वाइट होता है अगर बारिश जादा हो जाए तो इस वरैटी का रंग कुछ कॉला भी पड़ जाता है की बुआई हरियानावा राजस्तान में की जाती है एक एंकट के लिए 5 किलो बीच प्रियापत रहता है इसकी बिजाई आप अलकी मद्यम बारी और इतली मिट्टी में की जा सकती है पांस के जीब पैकट के किमत पांसो रुपएगे आसपास होती है 365 वरैटी के पॉद्दगी आइट सबसे जादा होती है इस वरैटी में किसी भी वर्कार की कोई विमारी नहीं आती है अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और इंडियन टेक्निकल फार्में को सब्सक्राइब करें धन्यवाद गुड़ाई नमबर चवदा, तिस दिन बाद सिचाई नमबर पंदा, जलका परबंदन नमबर शोड़ा, कीट वर रोगा परबंदन नमबर शोड़ा, इंसेक्टिस, साइड वर टोनिक का सप्रे नमबर सता, कटाई, फिर कडाई, फिर पंडार्ण ये मुक्के सावदानी है, जो हमें गुड़ार की फशल में रखनी चाहिए गुड़ार की खेती के लिए उप्यूकत समय गुड़ार की खेती खरीब और गर्मी के मौसम में की जाती है काले इन फसल की बुवाई के लिए मैं मैंने का परतम खोड़ा उप्यूकत समय है जाई आप नेरी पानी से भी कर सकते हैं देरी से बुवाई करने पर पैदावार पर प्रतिकल प्रभाव पड़ता है वर्षा रितुक की फसल की बुवाई के लिए जून वाद जुलाई उप्यूकत समय है वर्षा दारी छेतरों में जुलाई मा में वर्षा आगमन के समय ही गवार की बुवाई कर देने चाहिए बजार में बाजरा की बहुत सी वराइटियां पुलुब्द होती है मई महिने में हम अगेत्ती वराइटी वाद जुन जुलाई में हम पचेत्ती वराइटी या फिर हम समय के उनुशार ही वराइटी का चुनाओ करते हैं खेत का चुनाओ इसके बाद हम बाजरा की बिजाय के लिए हम खेत का चुनाओ करते हैं अगर पहले उस खेत में सरसोगी भी जाई की थी तो सरसोगे फनों को रोटावेटर की साथा से एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे ताकि सरसोगे फनों खेत में अच्छी तरह से मिट्टी में मिल जाई फिर आप हैरोगी साथा से दो तीन बार अच्छी तरह से जु जुताई कर दे फिर आप हैरो की शायता से उसकी एक दो बार अच्छी तरह से जुताई कर दे या फिर आप कल्टिवेटर की शायता से एक गहरी जुताई कर दे अगर खेत नहरी है तो उस खेत को लेजर लेवलवर की सायता से संतल कर दे ताकि खेत की से चाहिए अच्छी तरक्याशी हो जाई मिट्टी की जांच सबसे पहले अपने खेत की मिट्टी की जांच करवा ले जिससे हमें यह पता सकता है कि कि अमिट्टी में कौन-कौन से पाउसक तत्तों की कमी है और खेत की मिट्टी किन-किन फसलों के लिए उप्यूकत है और इस मिट्टी में कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है जैसे केहूं चन्ना, अरहर, चर्सू राया, बर्शीन कन्ना, अलू, मक्का, बाजरा, कपास मिट्टे की जांच से हमें यह पता जल जाता कि इस मिट्टे का pH मान कितना है और इसमें कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है पाने की जांच अगर आप फसल की विजाई के लिए नेरी पानी का इस्तेमाल करते हैं इस भी परकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज का उंकौन सी फसलों की विजाई करते हैं तो आप सबसे पहले टीवल के पानी की जांच करवा लिए अगर टीवल का पानी पीने में मिठा है तो इसमें पानी का पीपियम ज़्यादा हो सकता है और बीज उंकौन के समय एक समस्या बन जाता है अगर पानी का पीपियम एक जार से कम है तो यह ऐसे भी परकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें बीज का उंकौन सोपरतिस्थ हो जाता है अगर पानी का पीपियम एक जार से ज़्यादा है तो इसमें बीजगां कॉन सही तरीके से नहीं हो पाता है इसलिए पाने की जांस करवाना बहुत जुरूरी है गौार की फचल में मेट टिवल के पाने का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे गौार की फचल अच्छी नहीं होती है अगर शिचाए के लिए जूर्थ पड़े तो हमें निएरी पानी का ही इस्तैमाल करनाँ चाहिए खेत की त्यारी हुए गुबर की खाथ अगर आप खेत में गुबर की खाथ का इस्तैमाल करते हैं तो आट से दस टॉल दी एक अंकट के लिए प्र्यापत रहती है कोबर की खात जमिन में अच्छी तरह भी खायकर जमिन को सम्तल कर देना चाहिए गवार की खेती के लिए बुमी गवार की खेती के लिए उंचित जल निकास सबाली दोमट वा बलूई दोमट मिट्टी सरोतन रहती है यह फसल सिंचित वा एस सिंचित दों चेतरों में सफलता प्रूप उगाई जा सकती है अलके सारी है वा लवनिय बुमी जिसका प्याच मान साड़े साथ से साड़े आठ तक हो वहीं पर गवार की खेती है सानी से की जा सकती है गवार के लिए एक जुताई मिल्टी प्रियापत रहता है जिसमें मर्दा नमी सरंक्सित रहे जुलाई जून के दिवते पकवाड़े में ही करने चीए इस प्रकाद त्यार खेत में करपतवार कम पनपते है गवार पसल के लिए चलवायू गवार एक सुका सहन करने वाली गरम जलवायू की पसल है यह उन्च चेतरों में सानी से उगया जा सकती है जहां पर ओसित वार्षिक वर्षा 30 से 40 संटीमेटर तक होती हो बिजों के अंकूर्ण वाय जड़ों के विकास के लिए 25 से 300 सेंटीमेटर के निचे ताब मान उप्यूकत होता है गवार एक परकास से विदन से फसल है अताइस फसल में फूल वय फलियों का निवान के वर्षिक के मौसम में ही होता है अताइदिक बारिस वर्षांत वाट ठंड़ को या सैननी कर पाती है जिन चेतरों में अताइदिक गरमी पड़ती है पंतु सिचाइगी सुविद्धा उपलब्ध है वहाँ पर गवार की खेती से बरपूर पैदावार दी जा सकती है सुशक और अज सुशक दोनों दसाओं में इसकी खेती असानी से की जा सकती है गवार एक उसन कटे बंदिया फसल है जो अठारा से तीस डिग्री सेलसिशिस के उसातामार मरपकती है ख्रेव के गरम और आदर जलवाईयों के काण पेड़ों की वर्दी बहुत अच्छी होती है सर्दी के मौसमें इन फसलों की केति लाब दैग नहीं होती है यह फसल सभी परकार के मिट्टी में उगाई जा सकती है अच्छी जल्म निकास वाली मद्यम से भारी मिट्टी में फसल अच्छी तरह से बढ़ती है यदि मिट्टी की सतर्दी यह फसल चकर फसल चकर को क्रोप रोटेशन के नाम से भी जाना जाता है किसे निश्चित भूमी में निश्चित समाबारी फसलों को लगातार अदल बदल कर वोना ही फसल चकर कराता है फसल चकर का मुद्ध के अधिश्य किसी भी तरह के पोद्धे के लिए भूमे में मुझूद पोशक दत्तों के इस दूपयों किसे भूमे की बहुतिक और जेविक सित्ति में संतुलब बनाय रखना होता है लगातार फसल चकर अपनाने से किसान भाई को फसल में आने वाली की तरह की परेशानियों से चुटकारा मिलता है फसल चकर का इस्तेमाल कर किसान भाई अपनी भूमे में से लगातार अच्छी फसल ले सकते है और इसके अपनाने से खेत की उरुक सकता भी बनी रहती है गुण आ जाते हैं भूमी के अंदर विशेले गुण उत्पन हो जाने पर भूमी पाई जाने वाली चोटी प्योगी मित्र कीट नश्ट हो जाते हैं और भूमी दीरे-दीरे बंज़रूप जान करने लगती है फसल चक्कर के फाइदे फसल चक्कर के बनाने से भूमी की जनित रोग नहीं लगती है इसके पनाने से फसलों में पैदावार दिक मातरा में प्राप्त होती है जिसके गुणबता भी अच्छी पाई जाती है बूमी में फसल चक्कर बनाने से रसाइनिक उर्ण कम मातरा में इस्तेमाल किया जाते हैं जिससे मिट्टी दुसित होने से बचती है फसल चक्र अपनाने से फसलों में रोग भी काफी कम ही देखने को मिलती है जिसकी वज़ाई से किसान भायो दोरा रसनेक दोयाओं पर क्या जाना वाड़ा कर्ची भी कम हो जाता है फसल चक्र के दोरान भली वाली फसलों के बहुने पर खेत में नाइट्रोजन की प उठती बनी रहती हैं फचल्चकर अपनाने से खेत में खर्पतवार में कमी देखने को मिलती है क्योंकि फचल्चकर के दोरान अधिक गुड़ाय वाले फचलों को बोने पर खेत में खर्पतवार नश्ट हो जाते हैं अधिक पुसंद तब तो गरण करने वाली फचलों की खेत को एक वार खाली छोड़ देना चीए किसी भी विशेश रोग के लगने पर उस फचलों को लगातार खेत में नहीं उगाना चीए जिन फचलों की जड़े अधिक गराय में जाते हैं उन फचलों के बाद जिन फचलों की जड़े कम गराय में जाते हैं उन्हें उगाना चीए अना आज फचलों के उगाने के बाद दो से तिन साल में एक बार धनलनी फचलों को जुरूर उगाना चीए देख गुडाई वाली फसलों के बाद कम गुडाई की जूर्ट वाली फसलों को उगाना चीए देख सिचाई वाली दान जैसी फसलों के बाद कम सिचाई वाली जूर्ट की फसलों को उगाना चीए दिकल लेने वाली फसलों के भाद जिन फसलों के उरूक की काप पिकम आओ सकता हती है उन्हें उगाना चीई इस परकार हमें फसल कर अपनाना चीँ बीज का चुनाओ, हमें एक ऐसी वराइटी का चुनाओ करना होता है, जो वराइटी अच्छा उत्पादन देती हो, जिसका उत्पादन ज्यादा से ज्यादा होता हो, और जिसकी मार्केट में बहुत ज्यादा मांगो, और उसका बाओ भी अच्छा हो, क्योंकि एक बड़ी ए अरिफलियों के दार पर तीन बागों में बाटा गया है, 19 में इस प्रकार है, दानों के लिए 19 किसमे अजजी 365, 253, 220, अरिफलियों तो 19 किसमे, IC 13, 83, 85, अरे चारे के लिए 19 किसमे, ये मुख्यत अरे चारे के लिए उप्यों की जाती है, बुंदेल गौर 3, गौर करनती, अगर आप पैदावार के लिए उपयोग करते हो तो दाने वाले उनत किश्मों का ही चुनाप करना चाहिए अगर आप रहेच चारे के लिए उपयोग करते हो तो रहेच चारे वाले उनत किश्मों का उपयोग करते हो तो रहेच चारे वाले उनत किश्मों का उपयोग करते हो और अरिखाद फसल में 15-16 किलो परतियंकड पीज की जूर्ट होती है इसके इलावा आप अरेचारे के लिए फसल का उप्योग करना चाहते है तो 16-17 किलो पीज परतियंकड की जूर्ट होती है इन विजो को खेत में लगाने से पहले उन्हें कैप्टान या बावस्टिंग की उच्छित मातरा में उप्चारित कर लिए ताकि विजो कार में फंपुद या फंगस जैसे रोग ना लगे पुद्धोय में जड़ों के दिख मातरा में गांट फायदा करने के लिए जौन रोददक राय जो भी हम उरक से उप्चारित कर लेना चाहिए एक एक्टर के खेत में 200 ग्राम की मातरा वाड़ी दो पैकट वाग जवान रोददक की जूट होती है सबसे पहले हम फंगिसाइड से बीज को उप्चारित करते हैं फिर इंसेक्टिसाइड से बीज को उप्चारित करते हैं फिर आज जो भी हम कल्चर से हम उप्चारित करते हैं फंगिसाइड को उपचार करने का मुख्य उद्यस्या है फंगस की बिमारियों की रोक्थाम के लिए किया जाता है और इंसेक्टिशाइड द्वाउं से उपचारित करने का मुख्या उद्यस्या दिमक जैसी रोक्ताम के लिए किया जाता है और आज जोबियम कल्चर का प्योग खेत में जिवानों की संख्या बढ़ाने के लिए प्योग किया जाता है जिससे खेत में जिवानों की संख्या बढ़ जाई जिससे कि एक अच्छी फसल पराप्त हो। गौर फसल में खा दें हो उरूरक। गौर डला नी फसल होने के कान नाइटरोजन की कुछ आपति वातावरन की नाइटरोजन को जोडों में उपसित पॉणटार एक्तरत की लिए जाती है। लेकिन फसल की पावरेंबी कवस्ता में पोशक तक्तो की फुर्टी के लिए 20 किलो नाइट रोजन वाज 40 किलो फासपोर्स प्रते एक टेर प्रयापत रहता है, पूरो नाइट रोजन वे फासपोर्स की मातरा बुआई के समय खेत में डाल देनी चीए, इसके तरित गौर की बुजाई को बुआई से पहले राज जोबियम कल्चर की 600 ग्राम मातरा को एक लेटर पानी वबाद डाइसो ग्राम गुड के गोल में 15 किलो ग्राम भी उसको पचारित कर चाहा में शुका कर बोना लाब दयाक रहता है, खेत की तेरी के समय पांच टन गुबर या करें, बुआई हलके कुंडों में या था सीडर की साहिता से करें, कुडों में पुदों की जुडों के पास वर्सा जल से भी अधिक संग्रित होता है, जिससे पैदावार अधिक मलती है और फसल की देखवाल करने में भी असानी रहती है, गुवार के बुआई पंक्ति से पंक्ति की दूरी पंतारीस से पचास सेंटीमेटर तदा पुद्ध से पुद्ध की दूरी दस से पंदा सेंटीमेटर करने चीए, घराई चार से पांट सेंटीमेटर पर करने चीए, बुआई के समा भूमी में प्रियापत मातरा में नम्यों होने चीए, जिससे बीज का ज प्रास 500 मिलिमेटर को डाइस सो लेटर पानी में मिला कर इसका छिटकाओ कर दे जिसे की केद में खरपतवार नहीं होगे। खरपतवार नियांतर गवार की फसलों को खरपतवारों से पूर्ण तया मुक्त रखना चीए। खरपतवार निकल जाते हैं जिसमें जंगली जूट जंगली चरी वद दूब गास परूक है। और निराई गुड़ाई करके खरपतवारों को निकलता रहना चीए इससे पूद्ध की जोडों का विकास भी अच्छा आता है और जोडों में वयू संचार भी बढ़ता है। दानेवाली फसल में बैसालीन 1 के लोग पर 3 एक्टेर की दरसे खेत में बुआई से पूरों मर्दा की उपरी 8-10 cm से 7 बार चटकाओं कर खत्र पर और उपर नियंतर पाया सकता है। खरपतवारों के नियंतरन एतू फसलों की बुआई के दो दिन पर चात पैंडा में लित्यान 30% EC का भी छटकाओं कर सकते हैं। बिजाई के 30 दिन बाद खेत में खरपतवार उग जाते हैं जिस खरपतवार उगने के बाद हमें उसकी निराई या गुडाई आचसे ही कर देनी चाहिए। निराई गुडाय करने के बाद अगर खेत की सिचाई करनी है तो 30 दिन बाद हम खेत की सिचाई कर सकते हैं जल प्रबंदन अगर खेत में पानी का बढ़ाओ जयदा हो सकता है तो हम उसके जल निकाशी का प्रबंद करना चोई है क्योंकि गौार की फसल में ज्यदा पानी दिमग प्रबंद्न के पोदों की जोड़ों को खाकर ये नुक्सान पुचाती है बुआई से पहले अंतिम जुताई के समय खेत में कुरून पोस एक पाइंट पांच पत्ति सतिया कलोरिफाइस पाउडर 20-25 किलो परती एकटेर की दर से भूमिय में मिलानी चाहिए बौने के समय बीज को कलोरिफ पाइरिस केटनासक की दो मिलीलेटर मातरा से पत्ति किलोग्राम बीज की दर से उपचार कर ना चाहिए नंबर दो कातरा इस कीट की लट पारंबे का वस्ता में फसल के पोदों को खाकर नुक्सान पुचाती है इसके निंतन के लिए खेत के आस पास पाई रहनी चाहिए त किट पोदक के कमल भागों का रश्चुक्स पर फसलों को आनी पुंचाते है इसके निंतन के लिए ट्र मातरा को पानी में गोल बनाकर पत्ति एक्टेर की दर से छुटकाओ करना चाहिए वैक्ट्रियर बलाइट यागवार की बहुत आनिकर बीमारी है इस बीमारी के उपर गोल अकार के दब्बे बनते है इस बीमारी के नियंतन है तो रोग रोधी किस्मों का उगाना चाहिए बीज को दो ग्राम से ट्रेप्टो सैक्लिन से पर तिकलो बीज की दर से उपचारित करकर बोना चाहिए छाचिया इस रोग के कांड़ पोद्दे के उपर स्पेद के पाउडर का आवरन बन जाता है इस रोग के नियंतन है तो 25 किलोग्राम भुवाई के 30 से 40 दिनों बाद खेत में फुटाओ बढ़वारों फुलों की संक्या में जबरदस्त वद्दी करने के लिए हमें पलानों फिक्स और खल्टार जैसे टोनिक का इस्तेमाल करना चाहि इसका उभ्यों करने से फुलों की संक्या में जबरदस्त वद्दी होती है फलियों की संक्या ज्यादा से ज्यादा बनती है फूल जढते नहीं है 15-20 दिनों के अंतराल में हमें 2-3 सप्रेक करने चाहिए चिपपवाय रहतिला की रोक थाम के लिए हम मोनो क्रोटोफास या इमडिकलोराइड या टाटा का असाटाप जैसे दुआए यहों का चटकाव करना चाहिए अन्य केटवाय रोक की रोक थाम के लिए आप अपने नस्दिक की डोक्टर से भी संपरक कर सकते हैं इसके बार जैसे ही पैदावार या पसल की कटाई शुरू हो इसके बाद हम इसकी पसल की कटाई कर लेने चाहिए इसके बाद हम इसकी दूब में सुपाय लेना चाहिए इसके बाद हमें इसकी कटाई कर लेने चाहिए कडाई करने के बाद हमें इस पसल का पंडान कर देना च झाल झाल